नमस्कार, मैं हूं हरेंद्र शर्मा और आप देख रहे हैं टुडे भारत लाइव। आज आप सभी लोगों को एक सत्य बात बताने जा रहा हूं। अगर बात सही है तो इस वीडियो को आगे तक पहुंचाएं। वेद पुराण के माध्यम से सनातन धर्म में चार वेद, छह शास्त्र, अठारह पुराण है। चार वेद में से एक सामवेद है, जो कि इसी वेद के अनुसार मनुष्य के सभी संस्कार का वर्णन किया गया है और हम लोग देवी देवताओं को पूजते हैं, मानते हैं और विश्वास रखते हैं। इसी वेद के अनुसार आप सभी लोगों को एक anmol vachan सुनाता हूं। अगर वाणी में थोड़ी सी भी सच्चाई है तो वीडियो को आगे पहुंचाने का कृपा प्रदान करें। इस पावन धरती पर महज चार प्रकार की जीव उत्पत्ति हुई। पहला अंडज, दूसरा पिंडज, तीसरा उखवन, चौथा स्थावर। यही चार प्रकार की जीव की उत्पत्ति हुई। हम सभी जाति के नाम पर एक दूसरे से हमेशा लड़ा करते हैं, जबकि प्राकृतिक किसी को जाति बनाकर नहीं भेजता। यहाँ आने के बाद जाति में बट जाते हैं। जातिवाद करने वाले उस इंसान से मैं पूछना चाहता हूं कि आप किस जाति के हैं? आप ब्राह्मण है कि क्षत्रिय है, बेस या सुदरा है? अगर आप अलग अलग जाति के हैं तो आपका भगवान भी अलग होना चाहिए। आपका घर जहां बना है वह जमीन भी अलग होना चाहिए। आप जिस नल से पानी पीते हैं उसका स्वाद अलग अलग होना चाहिए। अगर हम अलग जाति के हैं, हमारा खून भी अलग होना चाहिए, शरीर में लगा हुआ हड्डी का रंग भी अलग होना चाहिए। जब वर्षा होती है, अलग अलग जाति के अलग अलग खेत में अलग अलग बारिश होना चाहिए। ऐसा बहुत ही चीजें हैं जिसमें जातिवाद नहीं, तो फिर हम लोग जाति के नाम पर क्यों लड़ते हैं? मैं कहना चाहता हूं उन जातिवादियों के ठेकेदारों से, अगर फूल नहीं बिछा सकते हो तो कांटा क्यों बिछा रहे हो? कभी मंदिर के नाम पर तो कभी मस्जिद के नाम पर। जनता अगर आज से ही सुधारना शुरू कर दे तो शायद जातिवाद से जुड़ी समस्याएं कुछ कम हो जाएंगी।